हेलो फ्रेंड्स, लर्निंग के नए अंदाज में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे रेजिस्टेंस welding के बारे में। रेजिस्टेंस welding क्या होता है तथा इनके कौन-कौन से टाइप है तथा इनके टाइप और इनकी वर्किंग प्रोसेस को हम लोग डायग्राम के थ्रू बहुत ही आसान भाषा में समझेंगे। दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं रेजिस्टेंस welding होता क्या है। रेजिस्टेंस welding को प्रायः जो है हम लोग electric resistance welding भी कहते हैं। आप इसके नाम से ही इसके बारे में पूरा पता कर सकते हैं। देखिए, electric resistance welding तो आपको क्या पता चल रहा है, इलेक्ट्रिक यानी इसमें पावर सप्लाई यूज कर रहे हैं। रेजिस्टेंस, इसमें जो प्रतिरोध, रेजिस्टेंस में क्या होता है, प्रतिरोध, प्रतिरोध के थ्रू क्या करते हैं, एक WELDING करते हैं, यानी दो मेटल को ज्वाइंट किया जाता है। अब इसका प्रोसेस क्या होता है, इसमें metal can be joint together by applying pressure, यानी जब हम मेटल को ज्वाइन करेंगे तो प्रेशर अप्लाई करेंगे। And conducting a strong electric current, और स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक करंट यानी करंट की जो मात्रा रहेगी उस समय बहुत ही स्ट्रॉन्ग यानी हाई करंट उसमें फ्लो करेंगे, करवाएंगे। Through the metal combination to heat, heat up and welding joint and melt the metal forging them together, यानी जब हम जिस पॉइंट पे भी हमको WELDING करना रहेगा उसमें उस पॉइंट पे हम लोग इस इलेक्ट्रिक का जो टीप है, यानी जिसमें जैसे कॉपर टीप इस्तेमाल किया जाता है, तो कॉपर टीप को वहाँ पे रखेंगे, वहाँ पे प्रेशर अप्लाई करेंगे। प्रेशर अप्लाई करने के साथ साथ उसमें electric current, high current provide करेंगे, जिसके थ्रू मेटल वहाँ का हीट हो जाएगा और हीट होके उसके पास का यानी दो सरफेसेस के बीच का जो मेटल हीट होके मेल्ट होगा, मेल्ट होके एक WELDING ज्वाइंट बन जाएगा। इसके टाइप के बारे में पढ़ते हैं। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट है SPOT WELDING. SPOT WELDING क्या होता है, जिसके इसके जिसके नाम से आपको पता चलेगा SPOT WELDING, यानी जिस पॉइंट पे भी आपको WELDING रहेगा उस पॉइंट पे स्पॉट यानी एक पॉइंटेड जो WELDING कहते हैं उसको SPOT WELDING बोलते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक प्रैक्टिकली करके दिखा रहा है, जैसे कि ये बंदा है, ये जो टीप है, जैसे ये टीप ये टीप, ये दोनों कॉपर का बना होता है, ये वर्क पीस है, इन दोनों के बीच में यहाँ पे ज्वाइंट हमको करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, ये दोनों कॉपर इलेक्ट्रोड जो है ये इसमें पावर सप्लाई प्रोवाइड करते हैं। पावर सप्लाई प्रोवाइड करेंगे, साथ साथ ऊपर से प्रेशर भी अप्लाई करेंगे। जैसे कि ये यहाँ से दबाएंगे तो ये दोनों टिप जो है इस पर टच होगा, टच होके प्रेशर अप्लाई हो रहा है, हाई इलेक्ट्रिक करंट प्रोवाइड हो रहा है, इसकी वजह से वहाँ का बीच का मेटल जो है पिघल जाएगा और एक जॉइंट बन जाएगा। तो ये हुआ SPOT WELDING. नेक्स्ट है resistance seam welding. Seam welding जो है SPOT WELDING की जैसा ही होता है, सेम है, बस इसमें क्या होता है SEAM welding यानी कंटिन्यूस WELDING किया जाता है। तो कंटिन्यूस WELDING करने के लिए यहाँ पे वहाँ पे क्या होता है, इलेक्ट्रिक टिप का इस्तेमाल किया जा रहा था, ठीक है, कॉपर टिप। यहाँ पे क्या है, रोलर का इस्तेमाल किया जा रहा है। अब यहाँ से ये दो प्लेट है, इन दोनों के बीच में हमको वो करना है, मीन्स WELDING WELDING करना है। तो दोनों के बीच में यहाँ पे ले जाके ठीक है, कर यहाँ ये दोनों पे प्रेशर अप्लाई होगा, इलेक्ट्रिक करंट हम इसको देंगे और WELDING ज्वाइंट होता जाएगा, मीन्स बीच का मेटल पिघलता जाएगा। जैसे जैसे ये रोलर चलेगा या फिर वर्क पीस है, इसको हम नेक्स्ट आगे की तरफ फॉरवर्ड या फिर बैकवर्ड मूव करके इसमें WELDING करते हैं। जैसे कि देखिए ये है, यहाँ पे टिप है, ये कॉपर इलेक्ट्रोड, नीचे में भी कॉपर इलेक्ट्रोड है और बीच में ये जो सीट है, थिन सीट्स, इनमें हम लोग एक WELDING कर रहे हैं। ठीक है, SPOT WELDING में क्या होता था, सिंपल स्पॉट SPOT WELDING होता था। SEAM WELDING में क्या है, कंटिन्यूअस WELDING है, ये कंटिन्यूअस WELDING भी कहा जाता है। इसमें देखिए क्या, usually done by replacing the conventional spot welding electrode while wheel, बस उसमें व्हील, इसमें जो है व्हील यूज किया जा रहा है। Which turn as a part of feed between them. The process thus produce a continuous welding seam rather than single spot. Seam welding is often used to produce thin sheet, leak tight container. इसका इस्तेमाल किया जाता है जो कंटेनर वगैरह बनाने में लीकेज ना हो, इसकी वजह से पूरा कंटिन्यूस उसको मीन्स WELDING किया जाता है। फ्यूल टैंक्स वगैरह में भी इस्तेमाल इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, इसका इस्तेमाल ज़्यादातर आप लोगों के गैल्वेनाइजिंग वाला सीट वगैरह देखते हैं, उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कोई ट्यूब वगैरह बनाना है, ठीक है, एल्यूमिनियम WELDING करने में भी ये unsuitable for welding aluminium, aluminium की WELDING करने के लिए सूटेबल नहीं होता है। ठीक है, और ये जो WELDING कर रहा है ये है क्या है, ये गैल्वेनाइजिंग सीट है, उसकी WELDING कर रहा है। नेक्स्ट है resistance projection welding. Resistance projection welding में क्या है, अब जैसे SPOT WELDING में क्या होता था, एक पॉइंट पे WELDING होता था, यहाँ पे दो पॉइंट यहाँ पे दिया हुआ है, जैसे दो दो पॉइंट पे WELDING किया जाता है। जैसे कि इसमें हम इसके बारे में पढ़ते हैं, resistance projection welding is a form of resistance welding where the electricity force and weld time are concentrated or raise projection. इसमें मतलब एक प्रोजेक्शन बना होता है, ठीक है, उस प्रोजेक्शन के थ्रू हम लोग सीट्स की WELDING करते हैं। जैसे ये दो सीट्स हैं, ठीक है, अब यहाँ पे जो है फ्लैट इलेक्ट्रोड जो है, यानी ये जो है ये एक इलेक्ट्रोड ही है पूरा फ्लैट इलेक्ट्रोड, और ये वर्क पीस है। अब ये जो प्रोजेक्शन जैसा दिया हुआ है उस, उस जहाँ जहाँ पे टच होगा वहाँ पे WELDING वो हो जाएगा, बन जाएगा, मीन्स जॉइंट स्थापित हो जाएगा। तो ये होता है PROJECTION WELDING. तो SPOT WELDING में क्या था, स्पॉट SPOT WELDING होता था। SEAM WELDING में क्या होता है, रोलर के रूप में कंटिन्यूस WELDING होती है, और PROJECTION WELDING में प्रोजेक्शन के थ्रू इसको मल्टी SPOT WELDING भी बोलते हैं। ठीक है, BUTT WELDING, नेक्स्ट है BUTT WELDING. BUTT WELDING में क्या होता है, इसमें देखिए ये BUTT WELDING करने के लिए मशीन है, इसमें ये जो है ये फिक्स्ड प्लेट होता है। ठीक है, ये रॉड है यानी वर्क पीस है, दोनों को यहाँ पे ज्वाइंट करना है तो ये फिक्स रहेगा, एक एक मूवेबल रहेगा, यानी ये फिक्स इसमें कर देंगे और मूवेबल को इसको आगे पीछे इसको इसको लेफ्ट या फिर राइट हम लोग इसको मूव कर सकते हैं। ये क्लैंप रहता है, क्लैंप कर दिया जाता है। अब ये दोनों में क्या है, इलेक्ट्रिक सप्लाई प्रोवाइड करेंगे, ठीक है, WELDING ट्रांसफार्मर रहेगा, इलेक्ट्रिक सप्लाई प्रोवाइड करेंगे। जब ये यहाँ पे टच होगा तो क्या होगा, वहाँ का मेटल मेल्ट होने लगेगा, ठीक है, हीट होकर मेल्ट होने लगेगा और एक ज्वाइंट बन जाएगा, जैसे कि ये ज्वाइंट बना हुआ है, ठीक है। इसका एप्लीकेशन कहाँ क्या, इसका एप्लीकेशंस क्या है, कहाँ कहाँ पे ये यूज किया जाता है, तो ये wires and rods with small diameter measurement generally up to सोलह एम एम डायमीटर, सोलह एम एम के डायमीटर के जो रॉड्स हैं उनको ज्वाइंट करने में इसका यूज किया जाता है BUTT WELDING का। इसके एडवांटेज कौन कौन से होते हैं, देखिए इसके एडवांटेज है similar and dissimilar metal are capable of being welded, मतलब सिमिलर और डिसिमिलर मतलब एक ही तरह का मेटल रहेगा या फिर दो अलग अलग टाइप के मेटल होंगे, इसको आसानी से वेल्ड किया जा सकता है। हाईली ऑटोमेटेड, पूरा ऑटोमेटेड मतलब रहता है, बस आपको सिंपल एक जैसे स्पॉट SPOT WELDING में क्या कर रहे थे, बस प्रेस कर रहे थे, कंटिन्यूस WELDING में क्या कर रहे हैं, बस उसको जो है यहाँ पे मूव कर रहे हैं। तो ये बहुत मतलब ऑटोमेटेड WELDING होता है, आपको ज़्यादा इसमें कुछ अलग करना नहीं होता है, एक्स्ट्रा नहीं करना होता है। Efficient and high production rate and high welding rate, efficient होता है, प्रोडक्शन रेट भी हाई होता है, WELDING रेट भी हाई होता है, कॉस्ट इफेक्टिव होता है, ज़्यादा पैसे का नहीं होता है, मीन्स आप कम पैसे में भी मीन्स ये WELDING कर सकते हैं। डिसएडवांटेज क्या होता है, डिसएडवांटेज में complex and often high cost machinery, resistance welding machinery generally require high level of technical trained person are use, मतलब इसके लिए स्किल्ड वर्कर की जरूरत पड़ेगी जो उसके बारे में, जिसको इसके बारे में अच्छे से knowledge हो, और ये मशीनरी जो है थोड़ा सा हाई होता है, मीन्स हाई कॉस्ट मशीनरी होता है। Thickness of the work piece are often limited, इसका जो मीन्स इसको बहुत ज़्यादा मोटे-मोटे जो मीन्स सीट्स है या फिर प्लेट्स है उनको हम WELDING नहीं कर सकते हैं, इससे रेजिस्टेंस WELDING नहीं कर सकते हैं। It is less efficient for high conductive material, ये हाई कंडक्टिव मटेरियल के लिए इफिशियंट नहीं होता है, ठीक है, लेस होता है, मतलब कम एफिशिएंट होता है। हाई इलेक्ट्रिक पावर रिक्वायर्ड, इसके लिए आपको पता होगा इसमें करंट जो है हाई करंट की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए जो है ये हाई इलेक्ट्रिक पावर की ज़रूरत पड़ती है। तो उम्मीद है दोस्तों आपको रेजिस्टेंस WELDING के बारे में समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा दें ताकि ऐसे ही वीडियो की अपडेट्स आपको मिलती रहे। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।